bob proctor कहते हैं, मैं Think End Grow Rich किताब को बार बार पढ़ता हूँ और जितनी बार मैं इसे पढ़ता हूँ मुझे कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। आज मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि किस तरह से हमारे विचार हमें अमीर बनाते हैं। यह कोई जादू नहीं है। अगर आप इसको गहराई से समझेंगे तब आप अपने विचारों को और अच्छे से यूज़ कर सकेंगे और आपके माइंड की सारी गलत प्रोग्रामिंग ख़त्म हो जाएगी। बहुत से लोगों के मन में यह डाउट होता है कि वह सोचकर सिर्फ अमीर कैसे बन सकते हैं। इस किताब में पूरी तरह से क्लियर बताया गया है, बिल्कुल साफ साफ कहा गया है कि सिर्फ सोचने से ही आप अमीर नहीं बन सकते। जब आप एक विचार बनाएंगे कि आप अमीर बन गए हैं, जब आप अपने प्रेजेंट में अपने विचारों को बनाएंगे तब आप धीरे धीरे उस फ्रिक्वेंसी में पहुंचना शुरू हो जाएंगे और जब आप उस वाइब्रेशन पर पहुंच जाएंगे तब आपके माइंड में जिस काम को आप करना चाहते हैं उससे रिलेटेड नए नए आइडिया आने लगेंगे। तब आपका माइंड आपको अमीर बनाने के लिए, आपको उस फ्रीक्वेंसी तक पहुंचाने के लिए रास्ते दिखाने लगेगा। आपके साथ कुछ अलग होगा, वह कुछ भी हो सकता है। आपको कोई अपने टैलेंट के बारे में पता चल सकता है या कुछ और जिससे आपकी इनकम शुरू हो सकती है। तो आपको सबसे पहले यह ध्यान रखना होगा कि आपको अपने विचार बनाते ही पैसा आना शुरू नहीं हो जाएगा। उसकी जगह यह होगा कि आपको पैसा कमाने के लिए नए नए रास्ते आपके माइंड में आने लगेंगे जिनको आपको फॉलो करना होगा। और मैं इस बात की गारंटी देता हूँ, उसके बाद वह रास्ता आपकी लाइफ का सबसे बेस्ट रास्ता होगा। जब मैंने इस किताब को शुरू शुरू में पढ़ा था तब मुझे यह सब बातें बकवास लगी, लेकिन जिस इंसान ने यह किताब मुझे दी थी उसके कहने पर मैंने इन सब चीज़ों को किया और तब मेरे माइंड में यह आइडिया आया क्यों ना मैं अपना इंस्टीट्यूट खोलूँ जहाँ पर लोगों को मैं मोटिवेट करूँ और उन्हें गाइड करूँ कि किस तरह वह अपने एम को हासिल कर सकते हैं। और आज 89 से ज़्यादा कंट्री में मेरी कंपनी की ब्रांच है और यह हुआ सिर्फ एक विचार की वजह से, जिसकी वजह से मेरी कंपनी बड़ी होती गई। तो आपको भी अपने विचार को इस तरह से इस्तेमाल में लेना है और इन चीज़ों को यूज़ करना सीखिए और अपनी लाइफ को बदल दीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।